में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इंग्लिश 100 मार्क के कुछ ऐसे VVI subjective question का डिस्कशन करने वाले हैं जो कि दोस्तों आपके इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों आपको बता दें कि आज के इस वीडियो में हम लोग जो है बारहवां नंबर क्वेश्चन से देखना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि दोस्तों इससे पहले हम इंग्लिश के VVI subjective question के लिए दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, जिसमें दोस्तों टोटल ग्यारह क्वेश्चंस का दोस्तों हमने डिस्कस किया है। तो चलिए दोस्तों आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है सबसे पहले इसको हम लोग पढ़ने का कोशिश करते हैं। बोला जा रहा है कि write a note on middle English. Middle English के ऊपर आपको दोस्तों क्या करना है, नोट लिखना है। तो मिडिल इंग्लिश के ऊपर जो है नोट जब लिखेंगे इसमें क्या लिखेंगे, जैसा हमने दोस्तों पीछे के क्लास में देखा ओल्ड इंग्लिश के ऊपर नोट, तो ओल्ड इंग्लिश के बारे में बताया कि ओल्ड इंग्लिश में जो है इंग्लिश का कितना विकास हुआ या फिर कितना ईस्वी से कितना ईस्वी तक ओल्ड इंग्लिश चला। उसी तरह मिडिल इंग्लिश के टाइम में इंग्लिश के बारे में जो भी घटनाएं हुआ या फिर इंग्लिश का जितना भी विकास हुआ सारा चीज़ में क्या करना है, लिखना है। तो आंसर लिखेंगे middle English is known as the second period of the development of English. यानी कि दोस्तों मिडिल इंग्लिश जो है वो नॉन मिस जाना जाता है एज द सेकेंड पीरियड, मतलब सेकेंड पीरियड के रूप में of the development of English. English के विकास का ये दूसरा पीरियड है जो मिडिल इंग्लिश है वो। It begins from A D eleven fifty and ends in A D fifteen hundred. यानी कि दोस्तों मिडिल इंग्लिश का जो दोस्तों शुरुआत हुआ वो ग्यारह सौ पचास ईस्वी में हुआ और ये दोस्तों एंड्स मतलब ख़त्म हुआ कब से, तो पंद्रह सौ ईस्वी तक ये चला। यहाँ से भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन जाते हैं। In this period both language and literature development, यानी कि इस पीरियड में बोथ यानी कि दोस्तों दोनों चीज़, कौन दोनों चीज़, तो लैंग्वेज और लिटरेचर का विकास हुआ। आपको हम बताए थे ओल्ड इंग्लिश में केवल दोस्तों लैंग्वेज का विकास हुआ था, लेकिन इस पीरियड में बोथ यानी कि दोनों लैंग्वेज एंड लिटरेचर दोनों का दोस्तों डेवलपमेंट हुआ। यहाँ पर देख सकते हैं, आगे लिखेंगे कि the great vowel was took place in this period. आप जो वॉवेल्स सुनते हैं वो इसी पीरियड्स में दोस्तों क्या हुआ, अपना स्थान जो है ग्रहण किया था, या फिर आप कह सकते हैं कि वॉवेल का जो आविष्कार है वो मिडिल इंग्लिश में ही हुआ। To correct the pronunciation of English words, English words के प्रोनाउंसिएशन को यानी कि उच्चारण को सही करने के लिए ही दोस्तों आ, जो आपका वॉवेल है उसका खोज किया गया था। आप जरा सोचिए कि अगर वॉवेल नहीं होगा तो आप कैसे बोलेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें कि आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज है कि जो स्टूडेंट नीट 21 का एग्जाम देने वाले हैं, अब वो अपनी एग्जाम की तैयारी के साथ लाखों का प्राइजेज भी जीत सकते हैं। इसके लिए आपको एक टेस्ट देना होगा जिसमें आपको बिल्कुल नीट के जैसे क्वेश्चंस मिलेंगे। इस टेस्ट का नाम है Unacademy COMBAT टेस्ट। इसमें फर्स्ट रैंक वाले स्टूडेंट को अमेजन का टेन थाउजेंड का वाउचर दिया जाएगा, सेकेंड रैंक पर फाइव थाउजेंड रुपीज़ का एंड थर्ड रैंक पर थ्री थाउजेंड रुपीज़ का। और यहाँ तक कि जिनकी रैंक 4 से 50 आती है उन्हें वन थाउजेंड रुपीज़ का अमेजन वाउचर दिया जाएगा। अच्छी बात यह है कि इसमें आपको रियल टाइम लेटर बोर्ड भी दिया जाएगा, जिससे आप अपनी करंट सिचुएशन जान सकते हैं कि अभी आप कहाँ पे हैं और आपको और कितनी मेहनत करनी होगी। साथ ही आपको सभी क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन भी दिया जाएगा जिन्हें Unacademy के टॉप एजुकेटर ने बनाया है। इसे ज्वाइन करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करना होगा, देन आपको इनरोल नाउ पे क्लिक करना होगा, देन अपने अकॉर्डिंग टेस्ट सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पे LGRSTUDY code apply करना है, जिससे आप इसे फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी इन्फॉर्मेशन आपको इसकी वेबसाइट पर मिल जाएगी। साथ ही आपको बता दें कि नीट 21 के बेहतर तैयारी के लिए Unacademy लाया है Lakshya batch NEET 21 with grand master, जो कि 25 जनवरी से स्टार्ट होगा, जिसमें इंडिया के टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाएंगे। तो नीट 21 के बेहतर तैयारी के लिए आज ही इस बैच को ज्वाइन करें। इस बैच का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और 10% डिस्काउंट के लिए invite code LGRSTUDY जरूर यूज करें। जो ए ई आई ओ यू है वो नहीं होगा, या फिर जो आपका जो हिंदी का भी वॉवेल है तो वो नहीं होगा, तो कैसे बोलेंगे? बिना वॉवेल का तो स्वर, बिना स्वर का तो व्यंजन को बोलना क्या है दोस्तों, असंभव ही है। तो इसीलिए यानी कि प्रोनाउंसिएशन को करेक्ट करने के लिए ही वॉवेल का खोज किया गया। Again William Caxton set up the printing machine. और इसी पीरियड में क्या हुआ दोस्तों, सबसे चमत्कारी जो बात हुआ उसी में क्या हुआ, वो विलियम कैक्सटन नाम के जो व्यक्ति थे वो सेट किया, वो क्या सेट किए, set up the printing machine. और प्रिंटिंग मशीन का उन्होंने आविष्कार किया। अब उससे क्या हुआ, पीछे ओल्ड इंग्लिश के टाइम में हमने देखा कि केवल और केवल लैंग्वेज था, मतलब लिखावट नहीं था, केवल केवल बोला जाता था। तो बोला जाता था, बुक नहीं था, बुक हाथ से पहले लिखना पड़ता था, तो कितना लोग जो है हाथ से लिखेंगे। इसीलिए जब मिडिल इंग्लिश का टाइम आया, उस टाइम में विलियम कैक्सटन नाम के व्यक्ति ने प्रिंटिंग मशीन का जो है, जो प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार किया। अब प्रिंटिंग मशीन आ गया तो इससे क्या होगा, अधिक से अधिक संख्या में बुक छपेगी और अधिक से अधिक लोगों तक इंग्लिश क्या होगा, पहुंचेगा। तो प्रिंटिंग मशीन का भी बहुत बड़ा योगदान है इंग्लिश के, जो मिडिल इंग्लिश के टाइम में। इट हेल्प्ड, इट हेल्प्ड मतलब प्रिंटिंग मशीन दोस्तों हेल्प किया टू प्रिजर्व इंग्लिश लैंग्वेज, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज को आगे बढ़ाने के लिए, यानी कि पूरी दुनिया में फैलाने में। आप समझिए जरा, आप अगर हाथ से बुक लिखा जाए तो कितना लिख पाते लोग, तो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी आ गया, बहुत कम समय में अधिक बुक छपने लगे और जितना दूर तक बुक गया वहाँ तक समझ लीजिए कि इंग्लिश गया।
एज वेल एज, और साथ ही साथ क्या हुआ, Chaucer contributed in the development of English in this period. The he composed the poem on the basis of medieval life. और इसी समय में दोस्तों चौसर नाम के विद्वान जो हैं वो क्या किए, इंग्लिश के डेवलपमेंट में बहुत ही अपना कंट्रीब्यूटेड मतलब योगदान दिए, और जिन्होंने क्या किया, कंपोज किया। क्या कंपोज किया, तो पोएम्स जो कि मेडिवल लाइफ पर रिलेटेड था, जो मध्यकालीन जीवन है उस जीवन से संबंधित जो है उन्होंने बहुत सारा पोएम लिखा। अब प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी आ गया और कोई कहानी कविता ही नहीं होगा तो कैसे होगा, तो किसका छपाई होगा। तो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी का जो आविष्कार किए विलियम कैक्सटन ने, और चौसर नाम के जो विद्वान हैं इस टाइम में सबसे अधिक जो है पोएम्स लिखे, और जिसके कारण इंग्लिश का दोस्तों क्या हो पाया, विकास हुआ। तो old English sorry middle English पे अगर पूछा जाए आपको ये नोट्स लिखने के लिए तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, यहाँ आप जो है स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ जाते हैं जो आपका अगला जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उसको देखते हैं। अगला जो दोस्तों यहाँ पर आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तेरह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है write a note on modern English, यानी कि मॉडर्न इंग्लिश के ऊपर आपको क्या करना है, नोट लिखना है। तो मॉडर्न इंग्लिश के ऊपर नोट में आप क्या लिखेंगे, मॉडर्न इंग्लिश के टाइम में इंग्लिश का क्या विकास हुआ, इंग्लिश कहाँ तक पहुँचा, यानी कि इंग्लिश से रिलेटेड ही बात इसमें भी करेंगे। किस टाइम का, तो मॉडर्न टाइम में, मतलब आधुनिक समय में इंग्लिश का स्थिति क्या है, ये आपको अगर ये सबसे हीटेड है क्योंकि इस टाइप का जो आप अगर क्वेश्चन आता है तो मॉडर्न इंग्लिश का सबसे ज़्यादा आपका पूछा जाता है। तो आंसर में लिखेंगे modern English is known as the golden age of English. Modern English जो है दोस्तों वो इंग्लिश के गोल्डन एज के रूप में जाना जाता है, यानी कि इंग्लिश का सबसे अच्छा एज है ये age. It is known as the last period of the development of English. और मॉडर्न इंग्लिश को दोस्तों हम लोग इंग्लिश के विकास का लास्ट यानी कि अंतिम पीरियड भी बोलते हैं। It begins from A D fifteen hundred to up to now, यानी कि दोस्तों जो मॉडर्न इंग्लिश का समय है वो दोस्तों स्टार्ट कहाँ से हुआ है, पंद्रह सौ ईस्वी से, और अप टू नाउ मतलब अब तक जो चल रहा है। It has been divided into two parts, और इसको दोस्तों दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, modern English first and modern English second. यानी कि दोस्तों 1500 से अभी तक का जो समय है, 1500 ईस्वी से लेकर के अभी तक का जो समय है उसको दोस्तों दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, यानी कि मॉडर्न इंग्लिश के समय को, टाइम को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, जिसमें से दोस्तों फर्स्ट का नाम दिया गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं, है ना, टू पार्ट्स। फर्स्ट का नाम दिया गया मॉडर्न इंग्लिश फर्स्ट और जो दूसरा है उसका नाम दिया गया मॉडर्न इंग्लिश सेकेंड। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं the second part is known as new English, और उसमें जो दोस्तों सेकेंड पार्ट था उसको हम लोग न्यू इंग्लिश के नाम से जाने, जानने लगे, यानी कि अब वो किस इंग्लिश के नाम से जाना गया, न्यू इंग्लिश के नाम से। In this period English become है ना एन इंटरनेशनल लैंग्वेज, और इस पीरियड में क्या हुआ, इंग्लिश जो है एक इंटरनेशनल लैंग्वेज बना, यानी कि इंटरनेशनल लैंग्वेज का जो दर्जा है वो इंग्लिश को मॉडर्न इंग्लिश के टाइम में ही क्या हुआ है, मिला है। It left the shore of England, और इसी समय में इंग्लिश इंग्लैंड को, इंग्लैंड का जो जड़ है वो छोड़ करके क्या हुआ, छोड़ा, and reached all over the country the world, यानी कि इसी समय में इंग्लिश जो है इंग्लैंड को छोड़ करके, छोड़ना नहीं बोलेंगे, मतलब इंग्लैंड से बढ़ा और पूरे दुनिया में दोस्तों क्या हुआ, है ना, कंट्री द वर्ल्ड, पूरे दुनिया के सभी देशों में क्या हो गया, फैल गया, है ना। सेवरल टाइप्स ऑफ पोएम्स, मतलब अनेकों प्रकार के poems, drama, novel E T C were also written, specially William Shakespeare provide a new way of writing the new way by writing the love poems. और इसी समय में दोस्तों बहुत सारा पोएम लिखा गया, बहुत सारा ड्रामा लिखा गया, बहुत सारा नॉवेल लिखा गया। अल्सो साथ साथ क्या हुआ, है ना, अल्सो रिटन स्पेशली, अब जो स्पेशली जो है यहाँ पर बात आएगा, चर्चा आएगा, वो विलियम शेक्सपियर का आएगा। तो विलियम शेक्सपियर स्पेशली जो है प्रोवाइडेड न्यू वे, एक नया रास्ता प्रदान किया बाय राइटिंग लव पोएम्स। जो लव पोएम्स है वो लिख लिख करके इंग्लिश को एक नया जो है रास्ता दिया, जिसके कारण दोस्तों इंग्लिश इतना क्या हुआ, फेमस हुआ। और आपको यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि विलियम शेक्सपियर का संबंध है, आ, यानी कि क्वेश्चन इंग्लिश में सही रहेगा William Shakespeare is related to. First option रहेगा आपका ओल्ड इंग्लिश, सेकंड रहेगा मिडिल इंग्लिश, थर्ड रहेगा मॉडर्न इंग्लिश। तो आपको वहाँ पे जवाब देना है कि विलियम शेक्सपियर का जो संबंध है वो मॉडर्न इंग्लिश से है, यानी कि मॉडर्न इंग्लिश के टाइम में विलियम शेक्सपियर हुए हैं। और फादर ऑफ इंग्लिश भी दोस्तों विलियम शेक्सपियर को ही बोला जाता है, ये भी आप यहाँ से याद रखेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं जो आपका चौदह नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये तो सबसे आपका आज का जो है सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है चौदह number, discuss the future of English.
यानी कि इंग्लिश का भविष्य कैसा होगा, फ्यूचर मीन्स भविष्य, भविष्य कैसा होगा उसी के ऊपर हमें डिस्कशन करना है, यानी कि इंग्लिश के भविष्य के बारे में बताना है। तो इंग्लिश के भविष्य के बारे में दोस्तों बता दें कि दो सोच है। कुछ लोग कहते हैं कि इंग्लिश का भविष्य अच्छा होगा, क्योंकि देख रहे हैं वो जो लोग बोलते हैं कि अच्छा होगा वो ये देख करके बोल रहे हैं कि अभी इंग्लिश कितना महत्वपूर्ण है और इंग्लिश कितना आगे बढ़ रहा है और इसके बिना कोई भी काम संभव नहीं है। ये देख करके वो बोलते हैं कि इंग्लिश का भविष्य अच्छा होगा। बट कुछ लोग कहते हैं कि इंग्लिश का भविष्य अच्छा नहीं होगा। नहीं होगा, जो लोग नहीं होगा वो क्या सोच करके नहीं बोलते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि इससे पहले भी बहुत सारे लैंग्वेज वर्ल्ड लैंग्वेज के रूप में उभरा, बट वो क्या हो गया, आ, फिर से उसका पतन हो गया। जैसे लैटिन, लैटिन का नाम आप सुनते होंगे। लैटिन जो है पहले वर्ल्ड लैंग्वेज था, इंग्लिश से पहले वर्ल्ड लैंग्वेज लैटिन ही था, लेकिन लैटिन का क्या हो गया, अंत हो गया। तो इसी तरह बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि जिस तरह से लैटिन का अंत हो गया उसी तरह से हो सकता है तो इंग्लिश का भी हो जाए, बट हमें तो लगता है कि इंग्लिश का जो फ्यूचर है वो बहुत ही क्या है, ब्राइट है, बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पर इस बातों को आप लिखेंगे कैसे, आंसर में लिखेंगे there are two aspects about the future of English, यानी कि दोस्तों फ्यूचर ऑफ इंग्लिश का जो एस्पेक्ट्स है वो दोस्तों दो है, यानी कि दो एस्पेक्ट्स है, मतलब दो सोच है फ्यूचर ऑफ इंग्लिश के बारे में। Some people think, some people think यानी कि कुछ लोग सोचते हैं, है ना, डैट मतलब कि the future of English is bright, कि जो फ्यूचर ऑफ इंग्लिश होगा यानी कि इंग्लिश का जो भविष्य होगा वो ब्राइट होगा, मतलब चमकीला होगा, यानी कि अच्छा होगा। इट इज़ सो, ऐसा इसीलिए। अब जो लोग कहते हैं कि फ्यूचर ऑफ इंग्लिश क्या होगा, यानी कि इंग्लिश का जो फ्यूचर है वो ब्राइट होगा, वो ऐसा वो इसीलिए कहते हैं, इट इज़ सो मतलब ऐसा इसीलिए, बिकॉज मतलब क्योंकि, है ना, after few years this language will, है ना, will become the single language of the world. वो कहते हैं कि कुछ सालों के बाद, after few years this language, यह जो भाषा है, become single language of the world, दुनिया का एक सिंगल लैंग्वेज बन जाएगा, यानी कि पूरा दुनिया में बस एक ही लैंग्वेज चलेगा, वो इंग्लिश होगा। वो ये सोच करके बोलते हैं कि इंग्लिश का जो फ्यूचर है वो क्या होगा, ब्राइट होगा। It will be spoken and read by all, यानी कि इंग्लिश जो है वो सभी के द्वारा बोला जाएगा और पढ़ा जाएगा। ये सोच करके वो बोलते हैं कि इंग्लिश का जो फ्यूचर है वो क्या होगा, ब्राइट होगा। बट यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑन अदर हैंड्स, दूसरी तरफ सम पीपल थिंक्स दैट, कुछ लोग सोचते हैं कि the future of English may be dark, may be dark यानी कि हो सकता है तो इसका जो फ्यूचर है वो भी वो अंधकार में भी चला जाए, यानी कि अच्छा नहीं भी हो, है ना। एज लैटिन, किसकी तरह, लैटिन के तरह। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि लैटिन पहले वर्ल्ड लैंग्वेज था इंग्लिश से पहले, बट वो क्या हो गया, बर्बाद हो गया। उसी तरह हो सकता है तो इंग्लिश भी क्या हो जाए, बर्बाद हो जाए, ऐसा कुछ लोगों का सोचना है, है ना। Latin before I before eight hundred years Latin was a world language. यहाँ पर जैसे आपने देखा कि बिफोर एट ईयर मतलब 800 साल पहले लैटिन जो है वर्ल्ड लैंग्वेज के रूप में था, जिस तरह अभी जो इंग्लिश है वो वर्ल्ड वर्ल्ड लैंग्वेज के रूप में है। It was related to the Roman Empire, और ये रोमन एम्पायर से रिलेटेड था। After the fall of Roman Empire Luffa also lost its importance. ये जो दोस्तों लैटिन भाषा था वो रोमन एम्पायर मतलब रोमन साम्राज्य से संबंधित था, लेकिन जैसे ही रोमन साम्राज्य का पतन हुआ उसके साथ ही जो लैटिन है उसका भी पतन हो गया। उसी तरह हो सकता है तो आपका जो है फ्यूचर ऑफ इंग्लिश भी जो है, यानी कि इंग्लिश का भी भविष्य जो है उसी तरह से क्या हो जाए, बर्बाद हो जाए, ऐसा बहुत सारे लोगों का क्या है सोच है। तो ये आप फ्यूचर ऑफ इंग्लिश के बारे में इस तरह से क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए। अगर वीडियो अभी तक लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए मिलते हैं किसी अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGRSTUDY देखते रहिए।